सर, मेरा ये सवाल है कि क्या ये फेरबदल भारत के राजनीतिक इतिहास की सबसे बड़ी सोशल इंजीनियरिंग है?
हंड्रेड परसेंट। और ये इंजीनियरिंग केवल मंत्रिमंडल में नहीं, ये गवर्नर्स में भी हुई है। छः सात गवर्नर में से चार एस सी एस टी के हैं। अब कुल मिला के देखें तो तीन जाट हैं ऑलरेडी, जगदीप धनखड़ हैं, सतपाल मलिक हैं मेघालय में और आचार्य देवव्रत गुजरात में। इस तरह से तीन जाट हैं। तो सोशल इंजीनियरिंग तो आपने वहाँ भी की है, इस मंत्रिमंडल में ज़बरदस्त हुई है। ज़बरदस्त यूँ है कि सत्ताईस व्यक्ति जो है ओबीसी कैटेगरी से मंत्री बने हैं और ओबीसी की कई कैटेगरीज होती हैं। ये खास ध्यान रखा गया है कि हर कैटेगरी सब कैटेगरी में से एक आदमी लिया जाए, उसको रिप्रेजेंट प्रतिनिधित्व हमें देना है। बहुत माइन्यूट होमवर्क जो है अमित शाह ने किया, नरेंद्र मोदी ने किया, इन लोगों ने किया। और इसी प्रकार से एस सी एस टी के कुल बीस मंत्री हैं, जिसमें चार कैबिनेट हैं, ओबीसी के पांच कैबिनेट थे वहाँ पे जो है। तो एस सी एस टी में क्या है, कई कैटेगरीज हैं, सब कैटेगरीज हैं। इन लोगों ने इतना मास्टरमाइंड किया इस सारे गणित को, इस सारी स्टैटिस्टिक्स को, कि आज देश की कोई ऐसी कैटेगरी नहीं है जो इसे अछूती रही हो। इन ए वे वरिष्ठ पत्रकार हेमंत शर्मा खुद यह मानते हैं कि अद्भुत काम हुआ है ये। तो ये सोशल इंजीनियरिंग बहुत ज़बरदस्त हुई है। कोई ऐसी कास्ट नहीं बची है जिसका नहीं है रिप्रेजेंटेशन आज, कोई ऐसा एरिया नहीं बचा, बाईस राज्य शामिल हैं, हर एरिया है इसमें शामिल किया गया है। तो सोशल इंजीनियरिंग का एक बहुत बड़ा प्रयोग यहाँ पे हुआ है, जिसका मैसेज ये है कि हमें एक तरफ तो पॉलिटिक्स करनी है, गवर्नेंस करनी है, लेकिन जो इक्वल जिसे कहते हैं कि इक्वल प्रतिनिधित्व वो देना है, और रीजनल जो बैलेंसेज हैं, इम्बैलेंसेज हैं, उनको ठीक करना है। तो you are absolutely right, it's hundred percent social engineering and let's hope how it works in the coming three years.